दोस्तों, आज की इस नेचुरल रेमेडी को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे लेना है लेमन यानी कि नींबू, जो कि एक सिट्रस फ्रूट है। इसमें विटामिन सी की उच्च मात्रा होती है, इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज भी होती है, जो कि आपकी स्किन के लिए भी बहुत फायदेमंद होती है। बट हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बालों की, तो बालों को किस तरीके से नींबू फायदा पहुंचाता है। सबसे पहला फायदा आपको नींबू से ये मिलता है कि ये आपके स्कैल्प की चिपचिपी त्वचा को दूर करती है, आपके स्कैल्प में होने वाले एक्स्ट्रा ऑयल को रिड्यूस करती है, बालों को साफ सुथरा करती है, डैंड्रफ की समस्या है उसको ये दूर करती है, बालों को हेल्दी बनाती है। अब बात करते हैं कि बालों को सफेद से काला कैसे बनाती है, क्योंकि नींबू में विटामिन सी भी पाया जाता है जो कि बालों को काला करने के लिए बेहद फायदेमंद होता है। तो इसलिए नींबू आपके बालों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। आपको यहाँ पे क्या करना है, पूरा एक नींबू का जूस लेना है, इसका रस आपको निकालना है। एक नींबू का रस लेने के बाद आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी में कैफीन होता है, कॉफ़ी में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि आपके बालों में कलर को डार्कर करते हैं। आपके नेचुरल जो हेयर कलर होते हैं उससे एक शेड ये डार्क करते हैं आपके बालों के रंग को। इसके साथ साथ इसमें ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो कि आपके बालों में बनने वाले मेलामाइन प्लस मेलानिन को बूस्टअप करते हैं, जो कि बालों को अंदरूनी रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत बनाता है और काला होने के लिए बालों को पिगमेंट बढ़ाता है ताकि बाल तेजी से काले होते हैं। इसके साथ आपको यहाँ पे ऐड करना है एक चम्मच कलौंजी पाउडर। कलौंजी जिसे कि मंगरेल, निजेला सताइवा और प्याज के बीज भी कहते हैं। बहुत सारे लोगों को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि प्याज के बीज को भी मंगरेल कहा जाता है। और ये जो कलौंजी है ये आपके बालों के गंजेपन की समस्या को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रभावकारी असरकारक होती है। अगर आपके बालों में पैचेस हैं, यानी आपके बाल जगह जगह नहीं है, सर में, स्कैल्प में कुछ जगह आप गंजे हैं या फिर आपके बालों की ग्रोथ बिल्कुल ही रुक गई है, तो उसके लिए भी कलौंजी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। प्लस कलौंजी में ऐसे गुण पाए जाते हैं, ऐसे औषधि गुण होते हैं कलौंजी में, जो कि आपके बालों को नेचुरली पिगमेंट देते हैं, बूस्टअप करते हैं और सफ़ेद बालों को नेचुरली काला बनने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। तो आपको इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसे एक घंटे के लिए छोड़ना है ढक करके। तो मैं मिलती हूँ आपसे एक घंटे बाद। एक घंटे छोड़ने के बाद जो इस रेमेडी का, इस पानी का, नींबू पानी का जो कलर है वो चेंज हो जाता है। आप चाहें तो इसे इंस्टेंट भी इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन जब आप इसे एक घंटे के लिए लोहे के बर्तन में छोड़ते हैं तो लोहे के भी जो तत्व होते हैं वो आपको बालों में मिलते हैं। तो इसलिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसे स्ट्रेन कर लेना है। इसके लिए एक अनदर बोल लेंगे और स्ट्रेनर रखेंगे और ये जो तैयार की गई रेमेडी है उसे आपको इसमें डाल देना है और इसे प्रेस करना है ताकि अच्छे से इसका जो रस है वो पूरा हमें यहाँ पे मिल जाए और बाकी जो चीज़ें हैं वो इसी स्ट्रेनर में ही रह जाएं। सो ये यहाँ पे हमें पूरा छना हुआ बिना लम्स का हमारा जो यहाँ पे पैक है वो मिल गया है। आपको इसे ब्रश की हेल्प से या फिर कॉटन की हेल्प से बालों की जड़ों में लगाना है और मालिश करनी है अपने स्कैल्प की। इसके बाद आपको इसे वॉश कर लेना है। जिस दिन आपको शैम्पू करना हो उसके एक घंटे पहले अपने बालों में इसे लगाएं, मसाज करें, 20 मिनट के लिए छोड़ दें एंड इसके बाद शैम्पू कर लें। ये पैक आपको हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करना है।
नेचुरली बिना किसी डाई के, बिना किसी कलर के आप अपने सफ़ेद बालों को घर में ही काला बना सकते हैं बिना पार्लर गए। बिना किसी केमिकल्स के आप अपने सफ़ेद बालों को नेचुरली काला बना सकते हैं, बालों की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं, डैंड्रफ को ट्रीट कर सकते हैं। तो ये छोटी सी रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो। आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। चैनल में न्यू है और फ़र्स्ट टाइम आए हैं तो मैं इसी तरीके से नेचुरल रेमेडीज बनाती रहती हूँ स्किन के लिए, हेयर के लिए और हेल्थ से रिलेटेड। तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें इसी तरीके की नेचुरल रेमेडीज को वॉच करने के लिए। चलिए फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।